दोस्तों, चीन की लड़ाइयां भले ही दुनिया में बढ़ती जा रही हैं, लेकिन चीन अपनी आदतों से आज भी बाज नहीं आ रहा है। चमगादड़ चीन पूरी दुनिया में मात खा चुका है। पूरी दुनिया आज चीन के साथ अपने सभी रिश्ते तोड़ने पर लगी हुई है, लेकिन चीन फिर भी अपने ताइवान के ऊपर एक बार फिर से अटैक की कोशिशों को अंजाम देने में लगा है। दोस्तों, फिलहाल हांगकांग पर कब्जा करने के बाद चीन का एजेंडा है कि वो अब ताइवान को अपने इलाके में मिला लेगा और वहां की सरकार को ध्वस्त कर देगा। और इसी की सूची में वो कई बार ताइवान को धमकी भी दे चुका है। लेकिन इसी के साथ आज जो बड़ी खबर निकल कर आई है ताइवान की तैयारी से। जी हां दोस्तों, अभी हाल ही के दिनों में ताइवान की स्ट्रेट के अंदर 20 से भी ज़्यादा चीनी फाइटर जेट घुस गए थे और इसी के जवाब में जो ताइवान है अपनी मिलिट्री, एयर मिलिट्री को अब ताकतवर बनाना चाहता है और इसी के चलते ताइवान ने अमेरिका के साथ डील सिक्योर कर ली है और ये डील सिक्योर की गई है 90 F-16 फाइटर जेट की। जी हां दोस्तों, अमेरिका की Lockheed Martin कंपनी के साथ ताइवान ने ये डील की है और 90 फाइटर जेट के साथ टोटल बासठ बिलियन डॉलर की ये मेगा डील साइन हो चुकी है। हालांकि अमेरिका ने जानबूझकर इसमें पुष्टि नहीं की है, क्योंकि अगर वो ये पुष्टि कर देगा तो जाहिर सी बात है कि चीन का गुस्सा भड़केगा। हालांकि इसी के चलते अभी थोड़े समय बाद ही जो अमेरिकी पेंटागन है, रक्षा मंत्रालय है, वो ही इसके ऊपर पुष्टि करेगा। हालांकि इसी के चलते अभी पिछले साल में ही जो फाइटर जेट खरीदने की बातें हुई थी ताइवान अमेरिका के बीच में, वो भी बड़ी हैं। लेकिन ताइवान आज अमेरिकी, अमेरिका की Lockheed Martin से अपने फाइटर जेट खरीद कर आज अपनी ताकत को तो बढ़ाना ही चाहता है, इसी के साथ ही चीन को संदेश देना चाहता है कि उसकी यारी आज दुनिया की सबसे बड़ी ताकत के साथ है और अगर चीन ने किसी भी तरह की हिमाकत की तो अमेरिका भी ताइवान का साथ देने के लिए कूद उठेगा। हालांकि 90 फाइटर जेट की डील के साथ अमेरिका मुनाफा तो कमा ही रहा है, इसी के साथ ताइवान की Airforce को भी मजबूत बना रहा है। ताइवान आज एक छोटा सा देश होने के नाते चीन की आंखों में आंखें डालकर चीन को घेरने के लिए बिल्कुल पूरी तरीके से तैयार है। हालांकि अभी कुछ दिन पहले ताइवान की सरकार और सेना ने मिलकर एक ऐसी एक्सरसाइज भी की थी, हुआकंग 36, जिसके चलते चीन को एक संदेश भेजा गया था कि चीन की मिलिट्री से जूझने के लिए ताइवान की मिलिट्री आज पूरी तरीके से तैयार है। हालांकि ताइवान की Airforce की बात करें तो ताइवान की Airforce में दो सौ नवासी फाइटर जेट हैं, इसी के साथ 218 हेलीकॉप्टर भी आज ताइवान की Airforce में मौजूद हैं। लेकिन फिर भी फाइटर जेट की कमी महसूस होती है, क्योंकि ताइवान के पास सबसे बढ़िया फाइटर जेट आज F-16 ही है और इसी के चलते F-16 की और डील ताइवान अब करना चाह रहा है। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि ताइवान को आज चीनी सेना से निपटने के लिए अमेरिका को F-35 देना चाहिए था, लेकिन ताइवान के एक सिक्योरिटी के मामले में और इसी के साथ ताइवान के साथ एक चीन का खतरा होने के नाते आज जो अमेरिका है ताइवान को एफ थर्टी फाइव नहीं दे सकता। यही कारण है कि अब 90 F-16 फाइटर जेट को लेकर आने वाले 10 सालों के लिए कॉन्ट्रैक्ट पेंटागन और ताइवान के बीच साइन हो गया है। और दोस्तों, दोनों के रिश्ते जिस तरह से बढ़ रहे हैं वो यही और इसी ओर इशारा कर रहे हैं कि चीन को अब डरने की ज़रूरत है, क्योंकि अब चीन को चारों तरफ से तो दुनिया घेर ही रही है, उसी के ही देश में, उसी के ही इलाके में अब अमेरिका भी ताइवान को सक्षम करने में लग रहा है।